Hello students, we are going to continue trigonometry chapter. Look at the type of question we are going to cover today. A plus B plus C is 180 degree. Prove that sin square A plus sin square B plus sin square C is equal to 2 times 1 plus cos A cos B cos C. ध्यान से देखिएगा कि इस तरह के क्वेश्चंस को हमने करना कैसे है। सबसे पहले हमने क्या करना है, लेफ्ट साइड उठा लेनी है। लेफ्ट साइड में sine square A plus sine square B plus sine square C है। अब इसको कैसे देखना है, बड़े ध्यान से देखो जी। हमने फॉर्मूला किया है cos two theta is equal to one minus two sine square theta, right. अब यहां से ये two sine square theta left side लेके आएंगे तो two sine square theta positive हो जाएगा और ये cos two theta right side में चला जाएगा। तो साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या बनेगी, one minus cos two theta upon two. ये फॉर्मूला यहां से बन गया जी। इसी फॉर्मूला को हम यूज करेंगे। कैसे यूज करेंगे, ये देखिए साइन स्क्वायर ए की जगह पर one minus cos two A upon two plus sine square B की जगह पर one minus cos two B upon two, sine square C की जगह पर one minus cos two C upon two, right. पहला स्टेप तो इस फॉर्मूला से बना। आगे क्या करना है, ये देखो वन के नीचे टू लगाओ और cos two A upon two separate कर दो। ऐसे इसको भी स्प्लिटिंग कर दीजिए, डिनोमिनेटर अलग अलग लिख दीजिए, यहां पर भी सेम, ठीक है। और अब इस फॉर्मूला को हम यहां से रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको समझ आ चुका है ताकि ये स्टेप में मिक्स ना हो, ठीक है। यहां तक पहुंच के अब हाफ, हाफ और हाफ, इन तीनों को तो इकट्ठा ऐड कर दो जी। ये ऐड करके क्या बनेगा, थ्री बाई टू, ठीक है। और बाकी के तीनों टर्म्स जो बच गई हैं उनमें से माइनस हाफ कॉमन निकाल लीजिए। क्या बचा, cos two A plus cos two B plus cos two C. ये वाला टू ए, टू बी वाली टर्म, टू सी वाली टर्म, ये बच गई ब्रैकेट में। अब क्या है कि पिछले लेक्चर में ये अभी मैं दोबारा सॉल्व नहीं करवाऊंगा, जिन्होंने ये पिछला लेक्चर नहीं देखा वो प्लीज़ हमारा पिछला लेक्चर जरूर देखें, उसमें इसका प्रूव किया था। जब a plus b plus c one eighty हो तो cos two A plus cos two B plus cos two C किसके इक्वल होता है जी, minus one minus four cos A cos B cos C. मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ do it, ये आपने करना है प्रूव, बिना प्रूव किए नहीं चलेगा, प्रूव करना पड़ेगा। तो ये हमने प्रूव कर देना है और इसके बाद क्या करना है, three by two minus, bracket open करते हैं जी, वन बाई टू को माइनस वन से करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये वन बाई टू बन जाएगा। फिर इस माइनस वन बाई टू को आगे वाली टर्म से करेंगे तो माइनस माइनस तो प्लस होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो वन बाई टू को फोर से करेंगे तो सिर्फ टू बचेगा। साथ में cos A cos B cos C, cos A cos B cos C बनेगा। अब देखो three by two plus one by two, इनको ऐड करोगे तो क्या बनता है जी, यहाँ पे कर रहा हूँ टू बनता है, plus two times cos A cos B cos C. तो अब टू कॉमन निकाल लीजिए, one plus cos A cos B cos C. देखो जी यही राइट साइड है, हमें यही प्रूव करना था। मेन बात क्या है कि ये वाले स्टेप्स जो हैं ये पिछले लेक्चर में आपको मिल जाएंगे, तो आपने पिछला लेक्चर वॉच कर लेना है, लेक्चर नंबर मेंशन है हर वीडियो के ऊपर, तो इजीली मिल जाएगा आपको, राइट। चलिए इसी तरह का एक और क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if A plus B plus C is equal to pi, prove that cos square A by two plus cos square B by two minus cos square C by two is equal to two cos A by two cos B by two sine C by two. तो ये स्क्वायर वाले क्वेश्चन हैं जी, इसमें फॉर्मूला क्या लगना है, देखिए बड़ा सिंपल फॉर्मूला, जैसे पिछला साइन वाला किया था तो हमने ये भी पढ़ा हुआ है cos two theta is equal to two cos square theta minus one. ये माइनस वन लेफ्ट साइड ले आओ, one plus cos two theta बन जाएगा, ये टू नीचे आ जाएगा, कोस स्क्वायर थीटा की वैल्यू। तो ये फॉर्मूला यूज करना है, cos square theta is equal to one plus cos two theta by two. खास बात क्या है, जो एंगल यहाँ पे है स्क्वायर के साथ, यहाँ उसका डबल है। देखते हैं यहाँ क्या बनेगा, one plus cos A by two. ये देखिए ध्यान से, हमने क्या किया, इस ए बाई टू का एंगल डबल करेंगे तो क्या बन जाएगा ए, जैसे यहाँ पर थीटा का टू थीटा बना था। आगे बी बाई टू है तो उसकी जगह पर बी बनेगा, minus cos square C by two, इसे एक बार ऐसे ही रहने देते हैं। इन दोनों को सॉल्व करते हैं। स्प्लिट करोगे ना, ये वन बाई टू बनेगा, ये वन बाई टू बनेगा, दोनों वन बाई टू चलिए अलग अलग हो जाएंगे। और ये वन बाई टू कोस ए, ये one by two cos B, one by two common निकाल लेते हैं, cos A plus cos B बनेगा। और ये जो cos square C by two है ना, इसे हम one minus sine square C by two लिख लेते हैं, sine square theta plus cos square theta is equal to one वाला फॉर्मूला यूज करके। अब देखिए one by two plus one by two क्या होता है जी, ये तो वन होता है, ये one by two as it is. Cos C plus cos D वाला फॉर्मूला लगाएंगे, क्या बनेगा, two cos C plus D by two cos C minus D by two. ये फॉर्मूला लग गया। आगे ब्रैकेट ओपन कर देते हैं, माइनस के साथ है तो minus one plus sine square C by two. तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये देखो ये माइनस वन है, ये प्लस का वन है, ये तो कट गया। यहाँ पर इस टू से ये टू भी कट गया। A plus B by two है ना, यहाँ एक काम करते हैं, ए प्लस बी की जगह पर जैसे क्या लिख सकते हैं, पाई, यहाँ पर पाई आएगा, pi minus C. A plus B की वैल्यू यहाँ से निकाल लो, सी उधर चला गया, पाई माइनस सी, नीचे टू है ना तो टू को स्प्लिट कर देते हैं दोनों के साथ। यहाँ पर है cos A minus B by two plus sine square C by two. तो ये हमारे पास बन चुका है। कोस 90 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के। तो साइन थीटा मतलब sine C by two, right. अब साइन सी बाई टू देखो इसके साथ भी है, यहाँ भी है, तो sine C by two common ही रख लेते हैं। इसका साइन सी बाई टू बाहर आया तो अंदर बच गया cos A minus B by two plus इसका एक बाहर आ चुका है सिर्फ साइन सी बाई टू। तो ये चीज़ बन गई हमारे पास। और इसका एक स्टेप और मैं यहीं पे कर रहा हूँ, sine C by two as it is, cos A minus B by two. इस सी की जगह पर, इस सी की जगह पर क्या करो, पाई माइनस सी की वैल्यू क्या है, ये A plus B right side में चला जाएगा, तो चलिए A plus B right side में ले जाते हैं। सी की जगह पर, इसकी जगह पर pi minus A plus B लिख दिया, नीचे टू है तो टू इसके साथ भी, टू इसके साथ भी, ठीक है, और ब्रैकेट बंद कर दी। नेक्स्ट स्टेप देखते हैं, यहाँ करने वाले हैं जी, ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट स्टेप, अब क्या बनेगा, साइन सी बाई टू तो पहले ही बाहर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, उसको वहीं पे पड़ा रहने देते हैं। Cos A minus B by two भी है, वो भी as it is. Sine 90 minus theta क्या होता है जी, कोस थीटा होता है। तो पहले तो ये लिखते हैं कोस थीटा, ये बन गया cos A plus B by two, right. अब यहाँ पर इसके बाद क्या बनेगा, sine C by two as it is. अब देखो cos A plus B by two है, cos A minus B by two है, ये हमारे पास कौन सा फॉर्मूला बनेगा। उससे पहले एक काम करते हैं, इसको स्प्लिट भी कर सकते हैं, इसे स्प्लिट करते हैं, फॉर्मूला बाद में लगाते हैं। ये देखिए A by two minus B by two, इसे भी A by two plus B by two लिख लो, ज़्यादा इजी लगेगा। ये बन गया cos A plus B plus cos A minus B, ये फॉर्मूला हमने किया था। Cos A plus B plus cos A minus B equal होता था टू कोस ए कोस बी के। तो अब देखो फॉर्मूला लगाना हमारे लिए बिल्कुल आसान, क्या बन गया टू कोस ए, ए का मतलब ए बाई टू है, फर्स्ट टर्म है, two cos A cos B, direct formula लगाइए और बस प्रूव हो गया। Two cos A by two cos B by two sine C by two is equal to right side, यही हमें प्रूव करना था, राइट। तो मैं एक क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूँ प्रूव करने के लिए एज एन असाइनमेंट, आप उस क्वेश्चन की प्रैक्टिस जरूर करिएगा। ध्यान से देख लीजिए इस क्वेश्चन को कि अगर हमारे पास if A plus B plus C is 180 degree, then prove that, क्या प्रूव करना है जी, sine square A minus sine square B plus sine square C, we need to prove it as equal to 2 times sin A cos B sin C. ये ध्यान से देख लीजिए, sin square A minus sin square B plus sin square C is equal to 2 sin A cos B sin C. ये एक क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करिएगा और कल हम आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you.